if a is a square matrix such that a square equals to a then i plus a cube minus 7a is equal to तो अब हमें क्या करना है अब हमें बताना है i plus a का cube जो है minus 7a वो किसके equal होगा a b c d में से तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इस i plus a के cube को लिख लेंगे हम i plus a into i plus a into i plus a अब हम इसे ऐसे भी लिखे तो भी बात बराबर है और minus 7a तो अब क्या करेंगे पहले i को i से multiply करेंगे तो वो हमारे पास में होचाएगा i square फिर i को a से करेंगे तो वो हमारे पास में होचाएगा i a फिर ai then a square तो यह हमारे पास में हो गया अब हमें पता है कि यह क्या है i plus a minus 7a अब हमें question में क्या दिया है कि a square equals to a तो यहाँ पर जो हमारे पास में a square हो से क्या लिखेंगे हम a लिख देंगे और जो i square हो से हम i लिख देंगे और जो ai और ai है वो हमारे पास में 2a हो जाएगा, तो यह हमारे पास में हो जाएगा, यहाँ पर i plus a बाद में, then यहाँ पर 7, minus 7 है, अब हम क्या करेंगे, 3a plus i हो जाएगा यह वाला term, क्योंकि 2a plus a हमारे पास 3a होता है, तो यह i plus a, then minus 7a, अब हम इसे क्या लिख सकते हैं आगे, अब हम इसे multiply करेंगे, तो 3a को i से करेंगे, तो यह हो जाएगा 3ai, फिर 3a isquire हो जाएगा, plus i isquire, plus ai, minus 7a हो जाएगा, तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा, 3a plus 3a2 को हम क्या लिख सकते हैं, 3a plus i isquire को i, then ai को हम a लिख सकते हैं minus 7a तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास 3 plus 3a plus 3a 6a 6a plus a हो जाएगा 7a minus 7a plus i तो ये हमारे पास में सिर्फ बचेगा i तो इसका answer आजाएगा हमारे पास में i तो इसका जो answer होगा हमारा c option हो जाएगा i तो इस तरीके से ने question solve किया और a square equals to a था तो हमने i plus a का cube को team बर i plus a लिखा और इसे आगे process करके solve कर दिया